नमस्कार मेरे प्यारे सभी साथियों को, मेरा नाम पुष्पेंद्र चौधरी, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने परिवार rankers gurukul चैनल पर। आप सभी का स्वागत है। सभी लोग लाइव आएंगे और करते हैं आज की इस क्लास को स्टार्ट। और उसके बाद सभी लोग एक बात और सुन लीजिए कि आज जो चैप्टर पढ़ाने जा रहे हैं ना, ये इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टॉप 25 क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूं। और टॉपिक का नाम हमारा होने वाला है इंपॉर्टेंट डिस्कवरी, महत्वपूर्ण खोज के 25 क्वेश्चन। यानी ये 25 डिस्कवरी ऐसी आपको याद करके जानी है जिनसे कि हर एग्जाम में, चाहे वो एसएससी का कोई एग्जाम हो, यूपीएससी का सीडीएस लेवल तक कोई भी एग्जाम हो और आपका स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम हो, हर परीक्षा में इंपॉर्टेंट आने वाली डिस्कवरी मैं आपको आज करवाने वाला हूं। तो सभी लोग एक बार सेशन को शेयर करें। उसके बाद आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ आज इस चैप्टर को हम पढ़ेंगे। एक एक क्वेश्चन आपके सामने आएगा, आपको उसका आंसर बताना है क्या होगा करेक्ट आंसर, और बहुत महत्वपूर्ण है सच बताएं तो ये 25 क्वेश्चन कुछ इस तरीके से तैयार किए गए कि जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हुए हैं सबको निगाह में रखते हुए ये आने वाले 25 क्वेश्चन हैं जो कि हर पेपर में इंपॉर्टेंट हैं। सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्कार। सभी लोग ज्वाइन करेंगे सेशन को और शेयर करेंगे। उसके बाद हम आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर लाने वाले हैं। सभी लोग इनका बस अपनी कॉपी में अगर नोट डाउन कर सकते हो तो नोट डाउन कर लेना, अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लेना। 25 क्वेश्चंस होंगे आपके सामने, एक एक करके 25 सवाल आएंगे और इन 25 सवाल के अंदर आप लोग लिख लो कि 25 में से मैं वादा करता हूं आप लोगों से कि 2 से 3 प्रश्न आपके पेपर में देखने को मिलेंगे, याद रखना। क्योंकि हर एग्जाम का सबसे खास टॉपिक जो होता है वो एक तो है इंपॉर्टेंट डिस्कवरी और एक है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट, यानी उपकरण याद करके जाने, जिनकी एक क्लास ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं कि डिवाइस कौन कौन से आपको याद करने हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बात बेटा कि किसने किसका खोजा, किसने किसको खोजा, ये आपको याद रखना है। तो गुड मॉर्निंग सभी को, करते हैं स्टार्ट। आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आने वाला है, क्योंकि देर करने से ज्यादा देर होगी और वैसे ही 10 मिनट लेट है। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर बेटा, सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि क्वेश्चन नंबर 1 का सही जवाब क्या होने वाला है। देखते हैं कौन बच्चा सबसे पहले जवाब दे पाता है और कितने आप लास्ट में ये भी पूछूंगा कि टॉप 25 क्वेश्चंस में आपका स्कोर कितना रहा, क्योंकि मुझे यह भी पता लगना चाहिए कि आप पहले से कितना जानते थे और अब क्लास के बाद आप लोग कितना जान लोगे। ठीक है, तो करते हैं भैया, सभी लोगों का सबसे पहले जवाब आया है, इसमें से जो छोटे जी का जवाब आया है भाई वाह, सिद्दीकी का आया है एक सी ए बी सी डी। तुम्हारे तो भाई बहुत सारे वेरिएशंस क्वेश्चंस में आ रहे हैं। मैंने कहा रेडियो गतिविधि, अब मैंने रेडियो नहीं पूछा, कहीं सोचो कि गाने बजाने वाला रेडियो, नहीं बेटा, मैंने कहा है रेडियो एक्टिविटी जो होता है ना सर, रेडियो एक्टिविटी उसको कहते हैं बेटा जिसमें से अल्फा बीटा गामा रेज निकलती हैं। ऐसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? रेडियो एक्टिविटी। ऐसी प्रक्रिया को कहा जाता है मेरे बच्चे जिसमें से अल्फा बीटा गामा रेज निकलती हैं। ऐसी प्रोसेस को क्या कहते हैं? रेडियो एक्टिविटी के नाम से जाना जाता है। ऐसी प्रक्रिया जिसमें अल्फा बीटा गामा किरणें निकलती हैं। किस वैज्ञानिक ने इसको खोजा है? तो इसका जवाब होगा एंटी हेनरी बेकुरल। नाम क्या रहेगा बेटा? बेकुरल जी जो है, इन्होंने रेडियो एक्टिविटी का डिस्कवरी, रेडियो धर्मिता का खोज किया गया है। क्या आप लोग सभी याद रखेंगे रेडियो एक्टिविटी की डिस्कवरी किसके द्वारा की गई है? एंटी हेनरी बेकुरल के द्वारा की गई। और या भी, ये भी याद रखना 1896 में, ठीक है, नाइन, हाँ याद रखना 1896 में इनके द्वारा ये डिस्कवरी की गई है। सभी लोग इस बात को याद रखना। और इन्होंने पहला रेडियो एक्टिव एलिमेंट डिस्कवर किया था जिसका नाम यूरेनियम था। किस किस को याद है? जब मैंने आपको ये चैप्टर पढ़ाया था ना, कौन सा रेडियो एक्टिविटी वाला टॉपिक जब मैंने आपको पढ़ाया था प्यारे बच्चों, तो बताया था कि रेडियम जो है, रेडियम, उसकी खोज मैडम क्यूरी ने की थी। लेकिन ये जो यूरेनियम है इसकी खोज एंटी, इसका पूरा नाम क्या होता है वैज्ञानिक का, साइंटिस्ट जो है anti Henri Becquerel. Anti Henri Becquerel ने बेटा किसकी खोज की है? यूरेनियम की खोज की है। और याद रखना बेटा, यूरेनियम जो है वो पहला रेडियोधर्मी तत्व है, यानी पहला ऐसा तत्व है जिसमें से अल्फा बीटा गामा किरणें निकलती है। क्लियर है? याद रखेंगे। याद है ना सर, पैसा कैसे कमाए? पैसा ऐसे कमेगा बेटा, सरकारी नौकरी लगाओ उसके बाद पैसा कमेगा, क्योंकि और कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं। चोरी चकारी तुम कर नहीं सकते क्योंकि तुमने किताब इतनी पढ़ ली है, तुमने इतने ज्ञान ले लिया है कि आप चोरी कर नहीं पाओगे, आप डकैती कर नहीं पाओगे। तो एक ही जरिया है अपनी स्थिति बदलने का, वो है आपका पढ़ाई करना। मेहनत करके कुछ भी कर सकते हो आप लोग अपनी जिंदगी में, ठीक है। एक साधन ऐसा बनाया गया है हमारी इस नेचर में ना, इस प्रकृति में, इस जिंदगी में, एक ही चीज ऐसी बनाई गई है कि जो जितनी ज्यादा पढ़ाई करेगा वो उतना ज्यादा पैसा कमाएगा, और जो जितनी ज्यादा कम पढ़ाई करेगा, देखो नौकरी भी तो इसी हिसाब से मिलती है, जितना तुम ज्यादा पढ़ लोगे ना उतना अच्छा नौकरी मिल जाएगा, जितना कम पढ़ोगे उतना कम नौकरी मिलेगा। कहीं कांस्टेबल की नौकरी से लग रहा है, कहीं कोई आईपीएस बन गया तो उसने ज्यादा पढ़ लिया, उसने कम पढ़ लिया, ठीक है, पढ़ा दोनों ने। अब सुनो ध्यान से बेटा, तो याद रखना मैडम क्यूरी जो है इन्होंने किसकी खोज की है बेटा? रेडियम नाम का एलिमेंट। ये मैं ऐसे 25 क्वेश्चन करवाने वाला हूं, सुन लो सभी लोग जितने भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं ऐसे 25 क्वेश्चन करवाने वाला हूं जिनमें से ये पहला सवाल है। क्या है टॉपिक का नाम, क्या है? इंपोर्टेंट डिस्कवरी। और लिख के देता हूं कि आज आपको 2 से 3 प्रश्न आज की क्लास से मैं, आज की क्लास जो पढ़ जाएगा इन 25 क्वेश्चन को, 2 से 3 प्रश्न हर एग्जाम में, 2 क्वेश्चन अगर आते हैं ना तो आएंगे ही आएंगे। ये chemistry की भी डिस्कवरी है, ये फिजिक्स की भी डिस्कवरी है, याद रखना, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है बेटा। क्लियर? तो अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये आपने पढ़ लिया, मैडम क्यूरी ने बेटा क्या डिस्कवर किया है? रेडियम। और एक और चीज डिस्कवर किया है जिसका नाम क्या है? पोलोनियम। यानी इसने दो तत्वों को खोजा है।
इसने दो एलिमेंट को खोजा है, एक रेडियम और दूसरा क्या है बेटा, पोलोनियम, ठीक है, याद रखेंगे बेटा। और जिस चीज में से अल्फा बीटा गामा निकलती हैं उसको क्या कहते हैं, उस प्रक्रिया को रेडियो एक्टिविटी कहा जाता है। ऐसी प्रक्रिया जिसमें से अल्फा बीटा गामा किरणें निकलती हैं। क्लियर। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ, बताइएगा दूसरा क्वेश्चन क्या है, हु इन्वेंटेड एरोप्लेन। भाई साहब क्या खतरनाक क्वेश्चन है ना, हवाई जहाज का आविष्कार किसके द्वारा किया गया। देखते हैं कौन बच्चा इस क्वेश्चन का सही जवाब देता है। बताओ बेटा, हु इन्वेंटेड एरोप्लेन, हवाई जहाज का आविष्कार किसके द्वारा किया गया। जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। एडिसन के द्वारा किया गया क्या? गलत। एडिसन ने तो किसका खोजा था भाई, बल्ब को खोजा था एडिसन ने, लेकिन क्या स्टीव, स्टीवेंसन ने किया? गलत। हॉफमैन ने किया? गलत। जल्दी से बताओ बेटा क्या आएगा सही जवाब। वेरी गुड वेरी गुड, सभी बच्चे एकदम करेक्ट आंसर देंगे। मैं फिर कहता हूं लिख लो, और जब भी मैं हटा करूं तो स्क्रीनशॉट जरूर ले लिया करें, क्योंकि ये पच्चीस सवाल अगर आपके फोन में रहेंगे ना और एक बार आपने रिवीजन कर लिया, जो टिक लगाऊंगा उसका सही, वो सही होगा, और एक बार अगर आपने रिवीजन कर लिया इस क्वेश्चंस का पच्चीस का, तो मानो मेरी बात आज आप लोग कि इनसे सवाल जरूर पेपर में बनेगा। याद रखना बेटा, राइट ब्रदर्स जो है ये इन्होंने क्या किया है, एरोप्लेन का डिस्कवरी किया हुआ है। एकदम बेटा तेज तेज चलेंगे, रफ्तार में चलेंगे आज हम, क्योंकि मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको करवाने इंपॉर्टेंट जो कि होने वाले हैं। ठीक है सर, हाँ जल्दी से बताओ। बिल्कुल बेटा कहीं से भी शुरू आप कर सकते हैं, विजय दास जी कहीं से भी कर सकते हैं बेटा, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा बेटा, राइट ब्रदर्स जो है एरोप्लेन। अच्छा एक बात बताओ, एरोप्लेन के टायर में कौन सी गैस भरी जाती है? कौन बच्चा कमेंट करके बताएगा कि एरोप्लेन के टायर में कौन सी गैस भरी जाती है? क्योंकि हम साइंस पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब साइंस का एक भी क्वेश्चन बेटा गलत नहीं होना चाहिए। हम ना क्वेश्चन से क्वेश्चन निकालने की कोशिश करेंगे, आप भी एक सवाल से कई सवाल निकालने की कोशिश किया करो, ताकि आप लोग ना चीजों को रिलेट कर पाओ, आपस में जोड़ पाओ। जैसे मैंने एरोप्लेन की बात की तो एरोप्लेन से और क्या तुम्हारे पेपर में सवाल बनता है, मैं बताता हूं। एरोप्लेन से सवाल बनता है कि एरोप्लेन के टायर में, हवाई जहाज के जो, अ, टायर होता है उसमें कौन सी गैस भरी जाती है, तो याद रखना हीलियम गैस। क्योंकि ये सवाल कई बार बेटा पेपर में पूछा गया है, तो याद रखना हीलियम नामक गैस जो है वो एरोप्लेन के टायर में भरी जाती है। और कहां यूज होता है हीलियम गैस का? गुब्बारे में यूज होता है। बैलून्स जो होते हैं गुब्बारे, इसमें भी किसका प्रयोग होता है आपका? हीलियम गैस का प्रयोग होता है। हल्की गैस होती है इसीलिए हल्की होती है और जल्दी से रिएक्शन भी नहीं करती है। क्या आपको याद रहेगा बेटा? जल्दी से कमेंट करके बताओ हीलियम गैस को, ठीक है, भरा जाता है। आर्गन नहीं बेटा, आर्गन को तो किसमें भरा जाता है? बल्ब के अंदर। कौन सी गैस भरी जाती है? बल्ब के अंदर आर्गन की गैस भरी जाती है, ठीक है, आर्गन। चले अब चलें क्वेश्चन नंबर तीन, बताओ क्वेश्चन नंबर तीन का सही जवाब कौन देगा? Who discovered solar system, सौरमंडल की खोज किसके द्वारा की गई? बताओ बेटा।
नाइट्रोजन होगा नहीं बेटा, नाइट्रोजन हमारी गाड़ी के टायर में भरी जाती है, वायुयान के टायर में नाइट्रोजन नहीं भरी जाती। नीरज पासवान जी, वायुयान को उड़ना है तो हल्की गैस चाहिए, ठीक है, लेकिन हमारी गाड़ी के पहियों में, बाइक के पहियों में कौन सी गैस भरी जाती है? नाइट्रोजन। जैसे लिखा रहता है पेट्रोल पंप पे लिखा रहता है कि नाइट्रोजन गैस उपलब्ध है, हाईवे पे लिखा रहता है नाइट्रोजन गैस इज अवेलेबल, ठीक है। तो हमारी गाड़ियों के पहियों में कौन सी गैस भरी जाती है? नाइट्रोजन। लेकिन वहीं पर नाइट्रोजन भर सकते हैं एरोप्लेन के टायर में, क्योंकि थोड़ा सा भारी होती है नाइट्रोजन, इसीलिए वायुयान को हवा में उड़ना है तो हीलियम गैस। करेक्ट आंसर क्या होगा? Helium gas. अब बताओ बेटा इसका क्या आएगा? सौरमंडल जो है इसकी खोज किसने की? सबसे पहले कौन वैज्ञानिक था जिसने सौरमंडल के बारे में बताया? वेरी गुड, सभी लोग याद रखना। न्यूटन तो गलत है बेटा, न्यूटन ने तो, न्यूटन से क्या सवाल बहुत इंपॉर्टेंट बनता है सुनो। न्यूटन ने किसकी खोज की है? न्यूटन ने खोज किया है बेटा ग्रेविटेशन का, गुरुत्वाकर्षण का खोज किया है। गुरुत्वाकर्षण का खोज किसके द्वारा किया गया? तो याद रखना न्यूटन के द्वारा। बल का खोज, force जो होता है बल, इसकी खोज किसके द्वारा की गई? न्यूटन के द्वारा। हर वैज्ञानिक का बताने जा रहा हूं, लेकिन क्वेश्चन का आंसर जो सही है वो है कॉपरनिकस। कॉपरनिकस जी जो है इन्होंने, इन्होंने सौर मंडल का खोज किया है। क्लियर है बेटा? गैलीलियो जो है, याद रखना बेटा, ये जो गैल, इनका पूरा नाम क्या होता है? गैलीलियो गैली। गैलीलियो गैली इनका पूरा नाम होता है। इनको फादर ऑफ साइंस, विज्ञान का जनक कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है बेटा? इनको याद रखना, इनको फादर ऑफ साइंस यानी कि विज्ञान का जनक इन्हें कहा जाता है। विज्ञान का जनक इनको कहा जाता है। और बाबू याद रखना, इन्होंने क्या-क्या डिस्कवरी किया है, कोई बताएगा? गैलीलियो गैली जो है इन्होंने क्या डिस्कवरी किया है? एक बात तुम मुझे बता दो, गैलीलियो गैली ने क्या डिस्कवरी किया है? याद रखना, थर्मामीटर की खोज करने वाले वैज्ञानिक, थर्मामीटर की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है बेटा? गैलीलियो गैली आपके थर्मामीटर की खोज करने वाले साइंटिस्ट हैं। लिख लो, कई बार पेपरों में पूछा जाएगा। थर्मामीटर क्या मेजर करता है बेटा? थर्मामीटर बुखार यानी कि आपके तापमान को मेजर करता है। तापमान को, ताप को मापने का यंत्र जो है थर्मामीटर, उसकी खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है बेटा? गैलीलियो साहब गैली। आपके आंसर सही हो जाएगा। भाई एक बार जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं सेशन को लाइक जरूर करें। हैं, सोचो 138 लोग तुम देख रहे हो, 73 लाइक की संख्या, आंखें भराती हैं ऐसा प्यार देख के तुम्हारा मेरा, ठीक है। चलो अब इससे आगे बढ़ते हैं। तो गैलीलियो गैली के बारे में आप लोगों को ये सारी बातें बेटा याद रखनी है। अच्छा एक बात बताओ, न्यूटन के द्वारा, न्यूटन के द्वारा 1685 से 1687 में किताब लिखी गई थी बेटा, किताब, इसका नाम मुझे कौन बताएगा? इसका नाम मुझे कौन बताएगा? तो याद रखना इसका नाम है बेटा, किताब जो लिखी गई न्यूटन के द्वारा, प्रिंसिपिया नामक किताब। कौन सी किताब लिखी गई बेटा? प्रिंसिपिया नामक किताब की गई, ठीक है, ठीक है, याद रखेंगे बेटा, जल्दी से कमेंट करके यहां तक बताओ। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बताओ यहां तक सबको याद रहेगा? जल्दी से बताओ बेटा, यहां तक सबको याद रहेगा?
क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर आ गया है बेटा क्वेश्चन नंबर फोर, जल्दी से कमेंट करके बताओ। Someone ask me doubt sir, someone ask me doubt, तो बताओ बेटा डाउट उसको, या फिर मेरे से पूछो कोई भी डाउट अगर है। क्वेश्चन नंबर फोर बताओ बेटा, x ray was discovered by, x ray की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है? विलियम कार्न रॉन्टजन यानी कि एक बैकुरल, फिर है मैडम क्यूरी और अगला क्या है वैन ल्यूक। बताओ बेटा क्या होगा सही जवाब? एक्सरे की खोज करने वाले वैज्ञानिक जो हैं वो कौन-कौन है? जल्दी से एक बार भाई लाइक और शेयर करते रहिए सेशन को, क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चे में संख्या में देख रहे हैं लेकिन कम है लाइक की संख्या। तो एक्स जो रे है, अब मैं उस एक्सरे की बात नहीं कर रहा जो तुम्हारा एक्सरे हड्डियों का होता है, नहीं बाबू मैं उस एक्सरे की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं जो एक्स किरणें होती हैं, जो एक्स किरणें होती हैं उसकी खोज किस वैज्ञानिक ने की। तो बेटा देखो एक बात याद रखना, रॉन्टजन, शॉर्ट ट्रिक में याद रखो, एक्सरे की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है? रॉन्टजन नाम के जो वैज्ञानिक हैं, इन्होंने क्या किया है बेटा? एक्सरे का खोज किया हुआ है, ठीक है, याद रखना बेटा, बिल्कुल बिल्कुल शिवम बिल्कुल सही कह रहे हो आप लोग, ठीक है। अच्छा मैडम क्यूरी का मैंने बता ही दिया, मैडम क्यूरी की दो डिस्कवरी याद रखना, एक तो रेडियम नाम का एलिमेंट खोजा, रेडियम नाम का तत्व इन्होंने खोजा, और दूसरा क्या था बेटा, इन्होंने पोलोनियम नाम का एलिमेंट खोजा। दूसरा क्या था बेटा? पोलोनियम, ठीक है। अच्छा एक बात और याद रखना, क्यूरी तापमान यानी क्यूरी टेम्परेचर की डिस्कवरी भी किसने की बेटा? यानी एक टेम्परेचर होता है जिसे हम क्या कहते हैं बेटा, जिसे हम क्यूरी तापमान कहते हैं। तो क्यूरी तापमान को खोजने वाला वैज्ञानिक भी कौन है बेटा? क्यूरी तापमान को खोजने वाला भी वैज्ञानिक मैडम क्यूरी है। यानी मैडम क्यूरी का काम खत्म हो गया। दुनिया की एकमात्र, दुनिया की एकमात्र ऐसी वैज्ञानिक हैं मैडम क्यूरी जिनको दोनों सब्जेक्ट में नोबेल प्राइज मिला हुआ है, फिजिक्स का भी और chemistry का भी। याद रखना इतनी इंपॉर्टेंट है ना ये मैडम। और इसका एक हस्बैंड था, सॉरी हस्बैंड तो एक ही होगा यार, <laughs> इसका हस्बैंड था, तो याद रखना पियरे क्यूरी, क्या नाम था बेटा? पियरे क्यूरी इसके हस्बैंड था। इन तीनों ने, दोनों ने मिलकर तीन ही खोज की हुई है। क्या क्या नाम है बोलो? एक रेडियम, एक पोलोनियम और तीसरा क्या है बेटा? Curie temperature. अब ये क्या होता है ध्यान से सुनिएगा बेटा, क्यूरी टेम्परेचर क्या होता है ध्यान से सुनिएगा। क्यूरी तापमान क्या होता है बेटा? क्यूरी टेम्परेचर एक ऐसा तापमान होता है कि अगर ये किसी धातु को मिल जाए, किसी मेटल को अगर मिल जाए तो वो अपना, ठीक है, हाँ पियरे क्यूरी याद रखना, प्यार से पिया कहती थी, पिया कहते हैं ना पिया, पियरे क्यूरी। तो पियरे क्यूरी जो है ये पोलोन, ये पोलैंड के रहने वाले थे, तो पोलैंड से क्या बनाए? पोलोनियम, दहेज में मिला था, ठीक है, पोलैंड से पोलोनियम, रे से रेडियम, और तीसरा क्या है? Curie temperature. अब ये क्या होता है ध्यान से सुनना बेटा, देखो क्यूरी टेम्परेचर उसको कहते हैं बेटा, ऐसा टेम्परेचर, ऐसा तापमान अगर किसी धातु को मिल जाए तो जो मेटल होती है ना, इस टेम्परेचर पर मेटल लॉस्ट इट्स मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, वो अपने चुंबकीय गुण को खो देती है। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बेटा याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई है कि व्हाट इज क्यूरी टेम्परेचर। अगर कोई पूछे कि क्यूरी तापमान क्या होता है तो कहना कि सर जब कोई धातु होती है ना मेटल, तो वो चुंबक की तरफ खिंचाती है। आपने देखा होगा कोई भी धातु चुंबक की तरफ खिंचाती है, लेकिन अगर उसको बेटा क्यूरी तापमान पर गर्म कर दिया जाए तो वो चुंबक की तरफ खिंचकर नहीं आएगी। शिवम क्या पूछ रहे हो, मैं आपकी बात सम, someone ask me doubt sir, Copernicus ने तो लॉ दिया था sun move around the earth. नहीं बेटा, पूरा सोलर सिस्टम जो है ना, जो आपका सौर मंडल की खोज करने वाले वैज्ञानिक भी यही है, कॉपरनिकस जिनको कहते हैं, ठीक है। ये नियम भी उन्होंने दिया है और वो खोज भी उन्होंने की है। याद रखेंगे बेटा, क्या आपको समझ में आया? तो इस तापमान पर कोई धातु, जैसे अगर मैं बोलूं कि आयरन का, हर धातु का अपना अलग अलग होता है, लोहे का कितना होता है, हर धातु का एक क्यूरी टेम्परेचर जरूर होता है बेटा। जैसे अगर मैं बोलूं लोहे का कितना होता है तो 770 डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? 770 डिग्री सेल्सियस। यानी हर धातु का एवरी मेटल, जैसे बॉइलिंग पॉइंट होता है ना सबका, गलनांक क्वथनांक बिंदु होता है, वैसे ही बेटा हर धातु का क्या होता है, एक क्यूरी तापमान होता है कि अगर वो उसको दे दिया जाए तो वो अब चुंबक की तरफ खिंचकर नहीं आएगी। ऐसे ही तापमान को साइंस में क्या कहते हैं, क्यूरी तापमान कहते हैं। याद रखना, जैसे लोहे का होता है 770, ऐसे ही हर मेटल 93 मेटल होती हैं। कितनी होती हैं? 93 धातु होती हैं, 93, सबका अपना अपना अलग होता है, ठीक है, याद रखेंगे। क्लियर है? एक बच्चा कह रहा है सर गलत बता रहे हो, गुब्बारे में हाइड्रोजन। बेटा हम गलत नहीं बताते सर, गलत नहीं होते, आप ना गलत पढ़ के आए हो किसी चैनल पर, ठीक है। हमारे जो आंसर होते हैं वो बिल्कुल सही होते हैं, आप गलत पढ़ के आए हो इसीलिए आप गलत बोल रहे हो। To who invented optical fibre, हमारी क्लास लोगे ना तो हम गलत नहीं बताते कोई भी क्वेश्चन, क्योंकि हमारे खून में साइंस बहता है, फिजिक्स chemistry. सपने में भी पूछोगे ना तब भी सही बताऊंगा मैं। तो गुब्बारे में किसी ने गलत पढ़ा दिया शिवम को कि हाइड्रोजन भरा जाता है। बेटा हाइड्रोजन तो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट ही नहीं होता, हाइड्रोजन इतनी हल्की गैस है वो एक्सोस्फीयर में चली जाती है उड़ के, यानी बाह्य मंडल जिसे कहते हैं, वो हमारे एटमॉस्फेयर में नहीं पाई जाती, हीलियम गैस भरी जाती है गुब्बारे में। अगर हाइड्रोजन गैस भर दे तो ऊपर जाके गुब्बारा फट जाएगा, पॉप साउंड आएगी, ठीक है। तो बताओ ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया बेटा? ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किसने किया, जल्दी से बताओ, जल्दी से कमेंट करके बताओ भाई, क्या आएगा बेटा। देखो ऑप्टिकल फाइबर सबसे पहले क्या होता है बेटा, देखो जैसे समुद्र वगैरह में कनेक्शन नहीं हो पाता, कम्युनिकेशन, जैसे समुद्र वगैरह में क्या नहीं हो पाता, संचार जिसे कहते हैं कम्युनिकेशन, संचार जिसे कहते हैं कम्युनिकेशन, जैसे समुद्र वगैरह में क्या नहीं हो पाता, कम्युनिकेशन, संचार नहीं हो पाता, तो वहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर्स बिछा दिए जाते हैं ताकि वहाँ पर क्या हो, संचार व्यवस्था यानी कि लाई जा सके, कोई भी चीज भेजी जा सके, ठीक है, याद रखना, ठीक है, याद रखेंगे। तो क्या होगा बेटा, ऑप्टिकल फाइबर जो है उसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, नरेंद्र कापने जो है इन्होंने क्या किया है बेटा, इस ऑप्टिकल फाइबर का आविष्कार किया है। कई बार तुमसे यह पूछा जाता है कि ऑप्टिकल फाइबर किसके ऊपर काम करता है, ठीक है, आंसर होगा हाइड्रोजन। सबसे हल्की गैस पूछेगा, आंसर क्या होगा, हाइड्रोजन, ठीक है। अब सुनो बेटा, तो अगर मैं पूछूँ आपसे ऑप्टिकल फाइबर जो है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, कौन से प्रिंसिपल पे कार्य करता है, तो बेटा आपने सुना होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये सवाल इससे बहुत बार बनता है। क्या बनता है बेटा कि ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है। किस पे करता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है। कौन, ऑप्टिकल फाइबर। यानी ये जो टीआईआर घटना होती है ना, ये फिजिक्स की ऐसी घटना है कि जैसे मान लीजिए ये ऑप्टिकल फाइबर है, ये ऑप्टिकल फाइबर, इसके अंदर इतना ज्यादा रिफ्लेक्शन होता है, टकराव होता है लाइट का, है, तो जब भी ये बाहर निकलता है तो इस घटना को क्या कहते हैं, टीआईआर, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये कई चीजों के लिए जिम्मेदार होती है बेटा, ठीक है, ये कई चीजों के लिए जिम्मेदार होती है, ठीक है, क्लियर है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, कई चीजों के लिए टीआईआर जो है बेटा कई चीजों के लिए जिम्मेदार होता है, जैसे हीरे का चमकना, हीरे का चमकना, इसके लिए भी जिम्मेदार कौन है, shining of the diamond, shining of the diamond, तो आंसर क्या हुआ है बोलो, तो भी आंसर क्या आएगा, टीआईआर। अगर मैं बोलूं मिराज फॉर्मेशन, क्या बोलूं बेटा, मिराज फॉर्मेशन, यानी जिसे आपको पता है मृग मरीचिका हिंदी में कहते हैं, मृग मरीचिका हिंदी में कहते हैं, मरीचिका हिंदी में कहते हैं। तो इसे के पता है क्या, जैसे आपको देखा होगा गर्मी के सीजन में गाड़ी आप चला रहे हो तो बहुत आगे जाके आपको ऐसा लगता है गर्मी में जैसे पेड़ के नीचे पानी भरा हुआ है, तो उसे मिराज कहते हैं बेटा, मिराज का बनना, ठीक है। जैसे हिरन जो होता है रेगिस्तान में भाग के जाता है, उसे लगता है पानी भरा हुआ है पेड़ के नीचे, लेकिन वहाँ जाता है कुछ नहीं है, तो इसको मिराज फॉर्मेशन। तो याद रखना बेटा, टीआईआर के लिए कितनी चीज जिम्मेदार है, ऑप्टिकल फाइबर किसके ऊपर काम करता है, टीआईआर। हीरा चमकने का कारण क्या है, टीआईआर। और बेटा मिराज फॉर्मेशन जो है इसका भी आंसर क्या आएगा, टीआईआर, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। क्या आपको बेटा मेरी बात समझ में आई बेटा, ठीक है। अब सुनो आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक एक करके इन सभी सवालों का जवाब देते रहो और जितनी भी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे रहा हूँ बेटा याद रखना बिल्कुल बिल्कुल आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एक चीज जो एक एक क्वेश्चन के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। बताओ बेटा।
बताओ बेटा आंसर क्या आएगा अगले क्वेश्चन का? वेरी गुड, डी ए। सबसे पहले भाई एक ही बच्चा दे रहा है बार बार, सिद्दीकी जी बहुत तेज हैं, डी ए डी और बहुत बढ़िया। शिवम का आया है ए, शिवम कुमार डी, नितिन डी, आंसू डी। चलो डी देखते हैं भाई, सभी लोग इसका जवाब दे रहे हैं। ए, जो हवा होती है एक, यानी पवन का, पवन का मतलब हवा का जो बल है और वेग है, इसको मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो स्पीडोमीटर है नहीं, लैक्टोमीटर है नहीं, थर्मामीटर है नहीं, एनीमोमीटर सही जवाब होगा। क्या होगा बेटा? एनीमोमीटर सही जवाब होगा, याद रखना। हवा का वेग या हवा के बल को मापने का जो यंत्र है, ठीक है, याद रखना उसको क्या है, उसको एनीमोमीटर कहा जाता है। लेकिन बेटा स्पीडोमीटर क्या बताता है? स्पीडोमीटर आपका बताता है चाल को। स्पीडोमीटर क्या बताता है बेटा आपका? चाल को बताता है। लैक्टोमीटर क्या बताता है बेटा? दूध की शुद्धता जो होती है, क्या होती है बोलो? दूध की शुद्धता जो होती है, प्योरिटी ऑफ मिल्क। क्या बेटा? प्योरिटी ऑफ मिल्क, यानी दूध की शुद्धता के बारे में कौन बताता है? लैक्टोमीटर। थर्मामीटर क्या बताता है बोलो? थर्मामीटर क्या बताता है भाई, जल्दी से बताओ। तो याद रखना थर्मामीटर जो बताता है आपका क्या बताएगा? वो आपका टेम्परेचर के बारे में बताएगा। किसके बारे में बताएगा बेटा? टेम्परेचर, यानी कि आपको अभी मैंने बताया था कि थर्मामीटर की जो खोज की गई वो किसके द्वारा की गई? गैलीलियो गैली के द्वारा की गई बेटा, ठीक है। तापमान के बारे में, टेम्परेचर का मतलब तापमान के बारे में बताने का यंत्र कौन है? थर्मामीटर। और किसके द्वारा की गई बेटा? फीवर नहीं, टेम्परेचर। <laughs> ये कह रहे हैं फीवर, फीवर नहीं बेटा, फीवर भी तो क्या है, बॉडी का टेम्परेचर। जब भी तुम फीवर मेजर करवाने जाते हो कि बुखार आया नहीं आया, तो वो तुम्हारी बॉडी का टेम्परेचर बताता है। डॉक्टर क्या बताता है? टेम्परेचर। और थर्मामीटर की डिस्कवरी अभी मैंने बताई थी गैलीलियो गैली के द्वारा की गई, गैलीलियो गैली के द्वारा इसका खोज किया गया, ठीक है। चलो अगले सवाल का सही जवाब देंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर सेवन का सही जवाब सभी बच्चे देंगे, क्या आएगा भाई बताओ बेटा। Good morning Amit ji, good morning बच्चे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बताओ क्या आएगा बेटा सही आंसर। निम्नलिखित में किसने बैटरी का आविष्कार किया? बैटरी जो होती है घर वाली, किसने आविष्कार किया उसका? रोडोल्फ डीजल नहीं, अल्फ्रेड नोबल नहीं, अलेक्जेंड्रो वोल्टा। वेरी गुड, जिसने भी बेटा ऑप्शन नंबर तीन दिया है, चार वालों का हो गया गलत एकदम, तीन जो दिया है, ये मैं क्या कह रहा हूं, पच्चीस क्वेश्चन के स्क्रीनशॉट ले लो, पच्चीस में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके पेपर में जरूर बनेगा। अविनाश जी जय भोलेनाथ भाई, चलो याद रखना सही आंसर जो है वो अलेक्जेंड्रो वोल्टा। देखो बेटा ऐसे याद रखो, ट्रिक से याद रखो, वोल्टा का मतलब वोल्टेज, वोल्टा का मतलब वोल्टेज, तो बैटरी के क्या होते हैं, वोल्टेज होते हैं कि नहीं होते भाई? तो आंसर याद हो गया भाई, वोल्टा का मतलब वोल्टेज, और वोल्टेज किसके होते हैं, बैटरी के। और याद रखना अलेक्जेंड्रो अल्फ्रेड नोबल ने क्या किया बेटा, इन्होंने पहला एक्सप्लोजिव, जो धमाका होता है ना, विस्फोटक जिसे कहते हैं, तो फर्स्ट एक्सप्लोजिव किसने बनाया, फर्स्ट एक्सप्लोजिव किसने बनाया, पहला विस्फोटक, लिखो बेटा, पहला विस्फोटक जो है उसका आविष्कार किसने किया, तो आंसर क्या आएगा, अल्फ्रेड नोबल। क्या नाम था बेटा पहले विस्फोटक का नाम, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। पहले विस्फोटक का नाम क्या था, डायनेमाइट। क्या नाम था, पहले विस्फोटक का नाम था डायनेमाइट, जिसकी खोज किसके द्वारा की गई, अल्फ्रेड नोबल के द्वारा की गई। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल आएगा बेटा रेलवे में, बिल्कुल विजय दास जी चिंता मत करो, हर एग्जाम को लेकर कवर किया जा रहा है बेटा, चाहे वो रेलवे है, चाहे स्टेट लेवल का एग्जाम है, चाहे एसएससी है, चाहे आपका सीडीएस है, चाहे आपका एनडीए है, कोई भी एग्जाम है तो वहां पे यही, यही साइंस आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगी। ठीक है, अब सुनो आगे, याद रखेंगे ये सारी बातें बेटा। अच्छा एक बात बताओ, बैटरी जो है ये किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलती है, कौन बच्चा इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा। बैटरी जो है वो किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलती है, बताओ। बैटरी किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलती है, कौन सी ऊर्जा को कौन सी ऊर्जा में? बिल्कुल 1901 में क्या मिला बेटा इन्होंने, इनके नाम पर ही क्या दिया जाता है, अल्फ्रेड नोबल के नाम पर ही नोबल प्राइज दिया जाता है। 1901 में इसकी शुरुआत हुई। ठीक है, याद रखेंगे, बहुत बढ़िया। अल्फ्रेड नोबल के नाम पर ही क्या दिया जाता है, नोबल प्राइज दिया जाता है। तो बताओ बेटा बैटरी जो होती है वो किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलती है? तो बेटा रासायनिक ऊर्जा को, भाई बैटरी में रसायन होता है, रासायनिक, रासायनिक ऊर्जा को किसमें बदलती है, विद्युत ऊर्जा में बदलती है। याद रखना, रासायनिक ऊर्जा को किसमें बदलती है, विद्युत ऊर्जा, यानी केमिकल एनर्जी। किसको बेटा, केमिकल एनर्जी को ये बदलती है किसमें, लाइट, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। किसमें बदलती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलती है। याद रखेंगे सभी लोग। तो याद रखना बैटरी जो है वो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है बेटा, केमिकल एनर्जी को किसमें बेटा। पीडीएफ आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल, डेली मिलता है, यानी जब भी मैं आपको पढ़ाता हूं इसका टेलीग्राम पर rankers gurukul official Telegram channel पर इसका आपको पीडीएफ तुरंत मिलेगा क्लास के बाद। बताओ अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8। बताओ बेटा क्वेश्चन नंबर 8 का सही जवाब देंगे, कौन बच्चा देगा भाई, बताइएगा।
बहुत बढ़िया, बी। पानी के नीचे एक पनडुब्बी से पानी की सतह पर वस्तुओं को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण है, तो क्या ये है? नहीं। पेरिस्कोप, स्पेक्ट्रोमीटर नहीं। आंसर क्या आएगा बेटा? Option number B. याद रखना ऑप्शन नंबर बी जो है वो क्या है बेटा? बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का, जिसने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पेरिस्कोप एक ऐसा यंत्र है जिसका डायग्राम भी मैं आपको दिखाने वाला हूं अभी। ठीक है, ये एक ऐसा यंत्र है जो कि आपको क्या करेगा बेटा, डायग्राम अगर आप देखोगे तो बहुत काफी बहुत बड़ा रूप इसका होता है और ये किसी पा, पानी के नीचे से पानी की ऊपर सतह पर देखने के काम आता है। क्लियर? याद रखेंगे बेटा, अच्छे से नहीं दिखा दिख रहा, अच्छे से क्यों नहीं दिख रहा? पेरिस्कोप ठीक से ही तो दिख रहा होगा बेटा। पेरिस्कोप एक ऐसा यंत्र है जो कि पानी के नीचे से पानी की सतह पर देखने के काम आता है। लेकिन बेटा स्पेक्ट्रोस्कोप क्या करता है बताना, स्पेक्ट्रोस्कोप क्या करता है, ये यंत्र जो है ये क्या करता है? तो सुनो बेटा ध्यान से सुनना क्या, ठीक है, ध्यान से सुनना क्या कह रहा हूं। स्पेक्ट्रोस्कोप जो होता है ना, ये जैसे सनलाइट होती है, आपने देखा होगा कि सनलाइट जो है वो सात रंग में डिवाइड हो जाती है। सूर्य का जो प्रकाश आता है वो कितने कलर में डिवाइड हो जाता है बेटा? सात रंग में डिवाइड हो जाता है। जो विबग्योर आप कहते थे ना, VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, तो ये सात कलर जो होते थे आपके, इनको स्पेक्ट्रम कहा जाता है। जैसे सात कलर बनेंगे, ऐसे ऐसे सात कलर बनेंगे, तो इसको लाइन को क्या कहते हैं? स्पेक्ट्रम कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा इसको? स्पेक्ट्रम के नाम से इसको जानते हैं। ये जो सात कलर की पट्टी बन जाएगी, सात कलर की जो पट्टी बन जाएगी, उसे सोनिया जी क्या कहा जाता है? स्पेक्ट्रम कहा जाता है। और इस स्पेक्ट्रम को देखने के लिए कौन से यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्पेक्ट्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है सर, कोई आंसर क्यों नहीं दे रहा? किसका आंसर क्यों नहीं दे रहा है बताओ? सभी तो आंसर दे रहे हैं बेटा, सुनो ध्यान से। तो क्या है बेटा, ये जो सात कलर की पट्टियां होती हैं इसको क्या कहते हैं? स्पेक्ट्रम। और इसको देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्पेक्ट्रोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। टेलीस्कोप दूरबीन क्या है बेटा? दूरबीन जो है वो दूर की वस्तुओं को देखने के लिए, दूर की वस्तुओं को देखने के लिए, ठीक है, दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? टेलीस्कोप का प्रयोग किया जाता है। बताओ बेटा अगला क्वेश्चन नौ। तो यहां पर बेटा जितने भी क्वेश्चंस आपके आएंगे वो या तो आपके क्या होंगे, इन्वेंशन से, यानी डिस्कवरी, जो जो किस वैज्ञानिक ने क्या डिस्कवर किया, ठीक है, या फिर आपका क्या होगा बेटा, या आपका क्या होगा, यंत्र के क्वेश्चन होंगे, कौन सा यंत्र किसके काम आता है। बताओ अगले सवाल का सभी लोग जवाब देंगे, ठीक है, बताओ बताओ जल्दी से बेटा। कोई बात नहीं शिवम, नेट कमजोर थोड़ा सा हो जाता है कभी कभी।
बताइए भैया, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण बहुत अधिक तापमान को मापने के लिए उपयोग किया जाता है? बताइए बेटा। Very good, very good. Bhupendra sir नहीं, एक बच्चा भूपेंद्र सर कह रहा है, pushpendra sir, गौरव, ठीक है। फोटोमीटर, डायलॉग तुमने सही नहीं लिखा गौरव, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, मतलब तुम मेरी तारीफ कर रहे हो लेकिन नाम गलत लिख दिया तुम लोगों ने, तो आंसर क्या हो जाएगा? पायरोमीटर, ठीक है। चलें आगे, तो याद रखना पायरोमीटर जो है वो क्या है, सही है। पायरोमीटर एक ऐसा यंत्र, वैसे तो बेटा टेम्परेचर को मापा जाता है किससे, थर्मामीटर से, लेकिन याद रखना पायरोमीटर एक ऐसा यंत्र है जो बहुत अधिक तापमान तक मेजर कर सकता है, यानी कि 3000 से लेकर 4000 डिग्री सेल्सियस तक ये मेजर कर सकता है। आपका कौन सा डिवाइस बेटा, कौन सा बोलो, पायरोमीटर डिवाइस। लेकिन जो थर्मामीटर वगैरह होते हैं ये सिर्फ 360 डिग्री सेल्सियस तक मेजर कर सकता है, ठीक है। अब याद रखना, अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूँ, बुरा ना मानो तो एक सवाल आपसे पूछ लूँ, पहले ये बताओ, बुरा तो नहीं मानोगे, बुरा ना माने तो एक सवाल आपसे मैं पूछता हूँ, क्या आपको टेम्परेचर का एसआई यूनिट पता है? तापमान का एसआई मात्रक क्या होता है? पायरोमीटर एक ऐसा उपकरण है जो बहुत अधिक तापमान को मापता है, लेकिन फिलहाल थर्मामीटर का प्रयोग हम करते हैं क्या मापने के लिए, बोलो टेम्परेचर। लेकिन अगर मैं आपसे एक बात पूछूँ, बुरा ना माने, कि तापमान का, टेम्परेचर का एसआई यूनिट क्या होगा, तो याद रखना बेटा, टेम्परेचर का जो एसआई यूनिट होता है सेल्सियस नहीं होता। हम बच्चे गलती कर देते हैं, पेपर में इतनी बार ये सवाल आया कि टेम्परेचर का एसआई का मतलब होता है अंतरराष्ट्रीय इकाई, क्या होता है, तो आंसर क्या आता है बेटा, केल्विन। केल्विन होता है, सेल्सियस नहीं होता। कहीं फारेनहाइट बोलो नहीं, केल्विन एसआई यूनिट होता है, याद रखना, ठीक है। बिल्कुल बता देंगे बेटा, डायग्राम बना देंगे रुचिता जी, बिल्कुल कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर का डायग्राम आपको बना देंगे लास्ट में, याद रहेगा मुझे, ठीक है। चले इससे आगे बढ़े बेटा, तो केल्विन जो है, वैसे आपको एक फॉर्मूला भी याद रखना है, आपस में कन्वर्ट करने का सूत्र याद रखना है। जैसे सेल्सियस से आपको बदलना है फारेनहाइट में, तो सी अपॉन फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे पांच। बेटा ये सूत्र याद रख लो, आपस में अगर आपको कन्वर्ट करना है फारेनहाइट से सेल्सियस, सेल्सियस से केल्विन, तो आपको क्या करना है बेटा, सभी को ये फॉर्मूला याद रखना है। जैसे मैं आपको बोल दूँ कि भैया सेल्सियस है 100 और 100 को बदलना है आपको फारेनहाइट में कितना आएगा, तो बदल सकते हैं। कौन कौन बच्चा बदल के दिखाएगा? अगर सेल्सियस 100 है तो फारेनहाइट में आंसर क्या आएगा, बदल दोगे ना सभी लोग, यानी इसको आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, तिरछी गुणा। अगर आपको इसको इसमें बदलना है तो इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई, यानी जो दिया गया है और जो पूछा है उनका आपस में तिरछा गुणा जो कहते हो, क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप क्या करेंगे बेटा, सॉल्व इसको कर लेंगे, ठीक है। चलो अगले सवाल का सही जवाब दें जब सभी लोग। विद्युत जनरेटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया, बताओ बेटा।
विद्युत जनरेटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? फटाफट से सभी लोग इसका आंसर देंगे भाई, बताओ बेटा, इलेक्ट्रिक जनरेटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया, बताइए सभी लोग। वेरी गुड, सभी लोग सही जवाब देंगे बेटा, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का सही जवाब है। अगर कोई ए दे रहा है तो बिल्कुल सही जवाब है माइकल फैराडे। सब लोग जानते हैं बेटा, 1831 में क्या किया गया इनके द्वारा, एटीन, एटीन थर्टी वन, अठारह सौ इकतीस में इनके द्वारा क्या किया गया, इसका आविष्कार किया गया इलेक्ट्रिक जनरेटर जिसे कहते हैं, ठीक है, माइकल फैराडे के द्वारा, जो कि विद्युत जने-, जनित्र जिसे कहते हैं हिंदी में, इसका आविष्कार किया गया, ठीक है। चले आगे। अच्छा एक बात बताओ, बेंजामिन फ्रैंकलिन जो है इन्होंने क्या किया, 1742 में इन्होंने आवेश की खोज की। आवेश जानते हो बेटा, दो प्रकार के होते हैं charge, positive charge, negative charge. तो आवेश की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है बोलिएगा, बेंजामिन फ्रैंकलिन। और ये मैंने बता ही दिया है कि अलेक्जेंड्रो वोल्टा ने क्या किया बेटा, बैटरी की खोज करने वाले कौन है, बैटरी की खोज करने वाले कौन है बेटा, अलेक्जेंड्रो वोल्टा, जिन्होंने बैटरी का आविष्कार किया गया है। तो हर वैज्ञानिक के बारे में ऐसे आपको क्या करना है बेटा, याद रखना है, ठीक है। सभी भाई बहन सर को विश करो, बर्थडे है आज। अच्छा बेटे, बर्थडे मेरा अभी नहीं है, पार्टी लेना चाहते हो तुम मेरे से, ठीक है, बर्थडे मेरा आएगा अभी काफी दिन है, ठीक है, अभी है अ, चार महीने हैं, तो चार महीने वेट कीजिए, चार महीने पढ़िए यूट्यूब से लगातार, और बढ़िया बढ़िया से गिफ्ट लेके आना मेरे लिए। बर्थडे जब आएगा तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अगले सवाल का सही जवाब दो बेटा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हु इन्वेंटेड स्टेथोस्कोप। तो स्टेथोस्कोप तो जानते हो बेटा, डॉक्टर कानों में लगाकर और यहाँ पे लगाता है और सुनता है तुम्हारे हार्ट के अंदर, यानी तुम्हारी बॉडी के अंदर जो ऑर्गन्स हैं, अंग हैं, वो कैसी आवाज कर रहे हैं। तो किसने बनाया स्टेथोस्कोप को, किसने आविष्कार किया, जल्दी से बेटा कमेंट करके बताएंगे। स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया, कब है, तो अभी डेट नहीं पता बताएंगे आप लोगों को, ठीक है। स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया बेटा बताओ, जल्दी से बताओ, बहुत बढ़िया, बताइए जल्दी से कमेंट करके, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया, ठीक है, बताओ। Very good very good very good, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। बताइए क्या आएगा सही आंसर। तो डेविड बुशनेल गलत, जेम्स वॉट गलत, जेम्स हैरिसन गलत, लेने लेनेक जो है वो क्या है, बिल्कुल सही। रेने लेनेक जो है वो क्या है, सही। अठारह सौ सोलह में, अठारह सौ सोलह में इन्होंने स्टेथोस्कोप जो कि बॉडी के अंदर जो साउंड्स आती है, जो ध्वनि आती है, उसको सुनने में मदद करता है। यानी कि बॉडी साउंड जो होती है, चाहे वो हार्ट का साउंड हो, चाहे वो हार्ट का, दिल का आवाज हो, हार्ट साउंड हो, इसको सुनने में मदद स्टेथोस्कोप करता है, जो कि डॉक्टर अपने कानों में लगाकर और आपके ऊपर लगा लगा के देखता है कहाँ से कैसी आवाज आ रही है। इस यंत्र को बनाने वाले वैज्ञानिक कौन है? रेने लेनेक, और जिन्होंने 1816 में इसका डिस्कवरी किया है। क्या सबको यहाँ तक सही है? कमेंट बॉक्स में बताएँ कि यहाँ तक सही है। ग्यारहवें क्वेश्चन तक चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 बताएँगे सवाल 12 का सही जवाब क्या होगा। Which instrument is used to measure the depth of ocean? महासागर की गहराई को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है बेटा बताइए। गुड मॉर्निंग कशिश जी, गुड मॉर्निंग सभी को। कोई बात नहीं बच्ची, बताओ जल्दी से कमेंट करके बताएँगे बेटा सभी लोग। अरे हाँ बताओ चलो। Which instrument is used to measure the depth of ocean? किस यंत्र का प्रयोग महासागर की गहराई को मापने में किया जाता है? क्रोनोमीटर, ऑडोमीटर, गैल्वेनोमीटर या फैदोमीटर? बताइए बेटा, बताओ। गलत है क्रोनोमीटर, ऑडोमीटर गलत है, गैल्वेनोमीटर गलत है, फैदोमीटर जो होगा वो क्या होगा बेटा, इसका करेक्ट आंसर होगा, याद रखना, ठीक है। फैदोमीटर क्या हो जाएगा भैया, सही जवाब हो जाएगा। क्यों? फैदोमीटर एक ऐसा उपकरण है जो समुद्र की गहराई मापने के काम आता है, याद रखना बेटा, ठीक है, क्लियर है। समुद्र की गहराई क्रोनोमीटर नहीं करता है, ठीक है। ऑडोमीटर क्या करता है, डिस्टेंस को मापता है, डिस्टेंस दूरी को मापता है, ठीक है बेटा। गैल्वेनोमीटर मैंने बहुत बार बता दिया, टेम्परेचर को मापता है, तापमान को, ठीक। फैदोमीटर जो है वो क्या करता है बेटा आपका, समुद्र की गहराई को मापता है। और समुद्र के अंदर जो गहराई हो या दूरी हो, नॉटिकल माइल में मापी जाती है बेटा। किसमें? नॉटिकल, नॉटिकल माइल, हिंदी में लिख लो, समुद्र के अंदर जो दूरी है वो कैसे मापी जाती है, नॉटिकल मील या नॉटिकल माइल में मापी जाती है। याद रखना ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। सारे क्वेश्चन का आंसर डी दे रहे हैं सर, नहीं बेटे, आज ऐसे क्वेश्चन आए कि ज्यादातर क्वेश्चन आंसर डी क्या आ रहा है, डी आ रहा है आपका। बताओ अच्छा एक बार कमेंट करके बताओ कि एक नॉटिकल माइल में कितना किलोमीटर होता है, एक बार बेटा कमेंट करके सभी लोग बताओ, क्योंकि समुद्र के अंदर जितनी भी दूरी है ना, डिस्टेंस है या उसकी गहराई है, वो नॉटिकल माइल में ही मेजर किया जाता है, ठीक है। गैल्वेनोमीटर सिर्फ डिटेक्ट करता है बेटा करंट को। तो एक नॉटिकल माइल में कितने किलोमीटर होते हैं, तो याद रखना एक नॉटिकल माइल जो होता है, एक नॉटिकल माइल जो होता है इसमें कितने किलोमीटर होते हैं, नॉर्मल जो हमारे किलोमीटर होते हैं एक दशमलव आठ किलोमीटर होते हैं। कितने होते हैं बेटा, एक दशमलव आठ किलोमीटर होते हैं। वेरी गुड शिवम जी, बहुत बढ़िया, ठीक है। एक नॉटिकल माइल में कितना किलोमीटर होता है, एक दशमलव आठ किलोमीटर आपका होता है। क्लियर है बेटा यहां तक? बताओ जल्दी से कमेंट करके। चलें अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। चलो अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तेरह, question number thirteen, which instrument is used to measure the altitude, direction and velocity of the cloud? बताओ बेटा जल्दी से, जल्दी से कमेंट करके बताओ। Which instrument is used to measure the altitude, direction and, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, बताएंगे बेटा सभी लोग। बताओ। वेरी गुड। एक बच्चा है उसने तो कुछ लिखा ही नहीं, मैं देख रहा हूं जैन सा, जनैब साहब ने तो कुछ लिखा ही नहीं, बस डिवाइस का वो लोगो बना दिया है उसने। शिल्पी चौहान कह रही हैं I love you sir, hi hi, love you to मेरे बच्चे, लव you to. चलो नेफोस्कोप याद रखना, नेफोस्कोप। आपसे बहुत प्यार करते हैं हम सभी बच्चों से, और आप भी पता है हमें अपने परिवार को बहुत सारा प्यार देते हैं आप लोग, हर टीचर को आप सा, बहुत सारा प्यार करते हैं। तो ठीक है, चलो बताओ बेटा। तो याद रखेंगे क्या, नेफोस्कोप जो है वो क्या बताता है बेटा, बादल जो होते हैं, बादलों का डायरेक्शन, बादलों का वेग और बादलों की क्या बेटा हाइट, इनको क्या बताता है नेफोस्कोप नाम का जो यंत्र है, ये सारी भी सारी बातें बताता है। ठीक है, चलो चलें आगे। चलो अब इससे आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह बताओ बेटा। EEG is used to measure the functioning of, EEG का उपयोग क्रियाकलापों को मापने के लिए किया जाता है। ईईजी मैंने पूछा है, ना कि मैंने ईसीजी। गलत जवाब मत देना कोई भी बच्चा। चलिए बताइए नीरज पासवान जी, बताओ बेटा ईईजी का उपयोग कौन से क्रियाकलापों को मापने के लिए किया जाता है? सभी लोग इसको कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चलिए, हंस बहुत रहे हो आज तुम पागलो। हार्ट का, ब्रेन का, स्केलेटन मसल्स का, all of these. EEG is used to measure. बेटा जल्दी से कमेंट करके बताएंगे भाई। EEG is used to measure the which of the following, बताओ बेटा जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ। Very good very good very good, सभी लोगों का सही जवाब आ रहा है। अच्छा, ईईजी का फुल फॉर्म क्या होता है? ईईजी का फुल फॉर्म क्या होता है जल्दी से बताएंगे। ठीक है, तो याद रखना बेटा, ब्रेन, ब्रेन को जो फंक्शनिंग है, ब्रेन का जो क्रियाकलाप है, ब्रेन की जो क्रियाएं हैं, इनको मापने के लिए, बिल्कुल बिल्कुल बेटा जल्दी से स्टार्ट हो जाएंगे रीमा जी, बस थोड़ा सा वेट करें बेटा, एक या दो दिन का। ठीक है, तो याद रखना बेटा, ब्रेन की जो एक्टिविटी है उसको किससे मापा जाता है? ईईजी से मापा जाता है। याद रखना ब्रेन के जितने भी क्रियाकलाप है, लेकिन ईसीजी से क्या मापा जाता है? हार्ट की जितने भी क्रियाकलाप है। अगर यहां पर ईसीजी होता तो तो दिल होता, लेकिन अगर ब्रेन है तो ईईजी कह लो या सीटी स्कैन का भी प्रयोग किया जाता है बेटा। सीटी स्कैन का पूरा नाम क्या होता है? Computed tomography. अगर दिमाग में कोई कमी है या दिमाग फंक्शन कम करना बंद करता है या दिमाग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो सीटी स्कैन किया जाता है या फिर जिसे ईईजी कहते हैं ये किया जाता है। लेकिन अगर दिल से संबंधित कोई बीमारी है, दिल की बीमारी तुमको लग गई, तो अगर तुम्हें दिल की बीमारी लग गई तो तुम्हें क्या करना पड़, क्या करवाना पड़ेगा? ईसीजी, जिसे क्या कहते हैं बेटा? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी कहते हैं। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी या इकोकार्डियोग्राफी जिसे कहा जाता है। क्लियर है बेटा? इकोकार्डियोग्राफी या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी जिसे कहा जाता है। ठीक है, क्या याद रखेंगे सभी बच्चे इस बात को? जल्दी से बेटा एक बार कमेंट करके बताओ, ईईजी का फुल फॉर्म मुझे कौन बताएगा? जल्दी से, जल्दी से बताएंगे बेटा, ईईजी का फुल फॉर्म क्या होता है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। ठीक है, याद रखेंगे ईईजी का फुल फॉर्म मुझे कौन बताएगा? इलेक्ट्रो एनफेलोग्राम, याद रखेंगे इलेक्ट्रो एनफेलोग्राम क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रो एनसीफेलो, एनसीफेलो है बेटा, स्पेलिंग ठीक कर लें, एनसीफेलो, इलेक्ट्रो एनसीफेलो ग्राम जो होती है इसकी फुल फॉर्म होती है। ठीक है, याद रखेंगे। Very good Rahul, very good मेरे बच्चे। इंजेक्शन मैं लगवा लूंगा, मेडिसिन अच्छा नहीं है। अच्छा, तो इंजेक्शन से भी तो मेडिसिन आपको दी जाएगी। चलो बेटा बताओ। अच्छा, दिल जब धड़कता है, दिल जब धड़कता है तो याद रखना बेटा इसकी एक साउंड आती है, बायोलॉजी वाली मैम आपको पढ़ाएंगी कि दिल जब धड़कता है तो दिल की एक आवाज आती है, और ये कैसी आवाज होती है तो याद रखना बेटा लव डब साउंड। कैसी आवाज आती है? दिल जब धड़कता है तो लव डब साउंड साइंस में कहते हैं। दिल की आवाज क्या होती है? लव डब साउंड होती है साइंस। ठीक है, याद रखेंगे लव डब आवाज करता है। और हार्ट का एक ही काम है मेरे प्यारे बच्चों, ब्लड को पंप करना, रक्त का क्या करना? पंप करना। और ये टूटता फूटता कभी नहीं है, ऐसा नहीं कि ये टूटता फूटता है, ये कभी टूटता फूटता नहीं है। अगर ये टूट गया तो भैया तुरंत आदमी मर जाएगा। तो ये सब झूठी बकवास है, दिल टूट गया कि नहीं टूटा, तो ऐसे कभी होता नहीं है, क्योंकि ये टूटेगा नहीं। याद रखना इसका काम एक ही है, क्या करना? ब्लड को पंप करना। और एक्चुअल में जैसा ये बनाया है ना, ऐसा इसका शेप होता नहीं है, ये गलत है। ये कैसा है? ये गलत है। एक्चुअल में ये जो आकार होता है ना, ये यूरिनरी ब्लैडर, यूरी, यूरिनरी ब्लैडर का होता है, मूत्राशय का आकार है। तो ये सब गलत चीजें ना तो किसी को भेजें और ना ही किसी से भिजवाएं बेटा। ये किसका आकार होता है? ये यूरिनरी ब्लैडर का आकार होता है, जिसे मूत्राशय कहते हैं। तो ये सब भैया गलत बात है। तो मूत्राशय जो होता है बेटा, मूत्राशय, इसका जो सही आकार होता है बिल्कुल ऐसा ही होता है, लेकिन हार्ट का जो शेप होता है ना वो मुट्ठी के आकार जैसा होता है, जो कि यहाँ पर प्रेजेंट होता है। तो याद रखना बेटा, तो ये जो व्हाट्सएप पे बने हैं ना, सफेद कलर का, काला, नीला, पीला, टूटा हुआ, पट्टी बंधा हुआ, फूटा हुआ, ये सब यूरिनरी ब्लैडर के डायग्राम है, मूत्राशय के डायग्राम है। इनको ना तो किसी को भेजें और ना ही किसी से बेटा भिजवाएँ, गलत बात है, ठीक है, गंदा चीज है, छी छी छी। चलो अब आगे चलते हैं बेटा, तो याद रखना पंद्रहवां क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का सही जवाब दें, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। वेरी गुड, सब शाबाश भाई, लाइक शेयर करते रहें सेशन को, ठीक है, जल्दी से बताओ, सभी लोग लाइक शेयर करते रहें। An instrument which is used for reproducing sound is called, यानी कि एक उपकरण जिसकी आ, मदद से ध्वनि को पुनः उत्पन्न करने के लिए किया जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? जल्दी से कमेंट करके सभी लोग बताओ और सेशन को लाइक और शेयर करते रहो वीरे। बहुत बढ़िया, अब तुम मेरे को रियल वाला हार्ट भेज रहे हो एकदम खतरनाक तरीके से, तुम मेरे को रियल वाला हार्ट भेज रहे हो ना, अब ये अच्छा सा नहीं लग रहा मेरे को, फिर भी आदत हो गई है ना हमको उस दिल की। याद रखना, which instrument is use to, instrument use to reproduce the sound, जल्दी से बताओ बेटा क्या होगा सही जवाब। Which instrument is use to reproduce the sound, कौन सा होगा? आ, आपका रिफ्रैक्टोमीटर, फोनोग्राफ या फिर आपका यूडियोमीटर या क्रेस्मोग्राफ। तो आंसर क्या आएगा बेटा? फोनोग्राफ इसका सही आंसर हो जाएगा। फोन से ही पता चल रहा है, फोन का मतलब क्या है, साउंड से होगा, और ये सब क्या हो जाएँगे आपके, गलत हो जाएँगे, ए वाला, तीसरा वाला और चौथा वाला। सही जवाब जो होगा वो क्या होगा, ठीक है बेटा। अंजना जी, यहाँ पर सभी एग्जाम्स की तैयारी करवाई जा रही है। ये टॉप 25 क्वेश्चंस मैं आपको वो करवाने वाला हूँ जो तुम्हारे पेपर में बार-बार छपते हैं, ठीक है। यानी चाहे वो एसएससी का कोई एग्जाम हो, चाहे वो आपका रेलवे का कोई एग्जाम हो, चाहे स्टेट लेवल का कोई एग्जाम हो, चाहे आपका यूपीएससी, एनडीए, सीडीएस का एग्जाम हो, ठीक है, याद रखेंगे बेटा। चलिए, फोनोग्राफ एक ऐसा यंत्र है जिससे आवाज को पुनः सुना जा सकता है, दोबारा से सुना जा सकता है। क्लियर बेटा? चलें अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। अरे ये तो अगर जिसने इसका जवाब गलत दिया पिटाई हो जाएगी उसकी, ठीक है, याद रखना उसकी हो जाएगी पिटाई जिसने इसका जवाब भी क्या दे दिया गलत, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने क्या कह रहा था, सोलहवें क्वेश्चन पर आप आ गए और ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन है, देखो कितनी बड़ी लिस्ट है, ठीक है, याद रखना है पच्चीस से तीस क्वेश्चन आपको ऐसे पढ़ के जाने हैं जो कि आपके पेपर में बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो करो बेटा, हु इन्वेंटेड डायनामाइट? डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? जॉन डाल्टन ने, सर चंद्रशेखर वेंकट रमन ने, अल्फ्रेड नोबल ने और ऑटो ब्लैथी ने। तो बताओ बेटा क्या आएगा सही जवाब? क्लास पीडीएफ नहीं चाहिए, अच्छा प्रिंटेबल चाहिए, ठीक है बेटा कोशिश करेंगे, ठीक है।
सर आपका प्रैक्टिस का वीडियो नहीं आता है, प्रैक्टिस का वीडियो आया करेगा बेटा। डेली क्लास देखो, ये क्लास ना डेली आपकी 10 बजे से लेकर 11 बजे तक डेली चलती है, जिसमें साइंस को बेहतरीन आपको करवाया जाता है सारे के सारे दिन। डेली आपकी क्लास 10 से 11 बेटा ये लाइव चलती है। एक एक सवाल 25 क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। तो बेटा याद रखना, अल्फ्रेड नोबल साहब जो हैं, जिनके नाम, नाम पर नोबल प्राइज की शुरुआत 1901 में की गई, याद रखना क्या इन्हीं के द्वारा पहला विस्फोटक जिसका नाम है डायनामाइट, कौन है पहला विस्फोटक, फर्स्ट एक्सप्लोजिव का नाम जो है वो क्या है बेटा, याद रखना डायनामाइट है। पहले विस्फोटक का नाम, फर्स्ट एक्सप्लोजिव का नाम अगर कोई पूछे तो आंसर क्या आएगा, डायनामाइट। और जिसकी खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है, अल्फ्रेड नोबल, 1901 में इन्होंने डिस्कवरी इसका किया। बहुत बढ़िया, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 बताओ बेटा। क्वेश्चन 17 का आंसर दें। Which of the following instrument is used to check the purity of milk by measuring the relative density of milk. ये तो सब लोग जानते हैं यार, एक भी बच्चा हमारा ऐसा नहीं होगा जो इसका सही जवाब नहीं दे पाता बेटा। जल्दी से बताओ कमेंट करके क्या आएगा। निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग दूध के सापेक्षित घनत्व को मापकर दूध की शुद्धता को मापने में किया जाता है? लैक्टोमीटर, ऑडोमीटर, बैरोमीटर या फिर स्पेरोमीटर, किसका प्रयोग बेटा किया जाता है? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताएँगे भाई। Warrior ji love you, love you मेरे भाई। बताओ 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 जल्दी से आंसर क्या आएगा। Lactometer is the correct answer, याद रखना पहला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही जवाब होगा। ऑडोमीटर क्या करता है बेटा, दूरी को मापता है, डिस्टेंस को मापने का यंत्र क्या है, ऑडोमीटर जो है वो क्या करता है, डिस्टेंस को मापता है। भाई जो बच्चे अभी ज्वाइन हुए हैं ना, आपसे उम्मीद यह है कि आप लोग पूरी क्लास को एक बार फिर से देखेंगे, क्योंकि ये क्लास जितने भी क्वेश्चन मैंने पहले करवा दिए सभी सभी क्वेश्चन बहुत मैटर। बैरोमीटर क्या करता है, प्रेशर, एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर होता है, वातावरण का जो दाब होता है, इसको मापने का यंत्र क्या होता है, बैरोमीटर, क्योंकि वातावरण का जो यूनिट है एटमॉस्फेरिक प्रेशर का वो बार होता है। क्या होता है, बी ए आर। तो बैरोमीटर जो है उसको मेजर कर लेता है। स्पेरोमीटर क्या करता है, किसी स्पेयर की रेडियस को मापता है। स्पेयर का मतलब किसी गोले की त्रिज्या को मापता है, याद रखना स्पेरोमीटर क्या करता है बेटा, किसी गोले, गोले की त्रिज्या को मापता है स्पेरोमीटर। ये बात आप लिख लो, ठीक है। रेडियस को मापता है स्पेरोमीटर, ठीक है, क्लियर है सभी लोगों को। तो चलिएगा आज का अगला सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज हम पढ़ लेते हैं। Who invented telescope, दूरबीन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया, जल्दी से कमेंट करके बताएँगे बेटा। Who invented telescope, बताइए भाई, जल्दी से कमेंट करके बताएँगे बेटा। Who invented telescope, बताइए भाई।
क्या आएगा बेटा सही जवाब? ऑप्शन नंबर, हाँ कॉपरनिकस नहीं बेटा, इन्होंने सौर मंडल की खोज की ही है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। हैंस लेप्रेसी जो है ये इनका क्या होगा सही जवाब। हैंस लेप्रेसी जो नाम के वैज्ञानिक हैं, इन्होंने सबसे पहले किसके बारे में बताया? टेलीस्कोप के बारे में बताया हुआ है, ये बात आप लोग याद रखना। हैंस लेपर्सी इनका पूरा नाम है, ठीक है बेटा। टेलीस्कोप के बारे में इन्होंने बताया हुआ है, तो ये भी याद रखना कब की बात मैं कर रहा हूं, तो 1608 की बात मैं आपके सामने कर रहा हूं, जिन्होंने टेलीस्कोप के बारे में बताया। टेलीस्कोप छोटी चीज को दूर से क्या है, बड़ा दिखाता है, याद रखना, दूरबीन जिसे कहा जाता है। आज का लास्ट क्वेश्चन जो है आपको याद रखना है, इसका सही जवाब आपको देना है। क्वेश्चन नंबर 19 जो है, इसका होमवर्क में आपको जवाब देना है। उपकरण का प्रयोग विभवांतर को मापने के लिए किया जाता है, थर्मामीटर, अमीटर, गैल्वेनोमीटर, वोल्टमीटर। इस क्वेश्चन को आपको बेटा होमवर्क में जवाब देना है। तो क्वेश्चन नंबर 19 तक हमारे हो गए हैं। ये 19-20 जो सवाल, यानी एक सवाल से मैंने आपको कई कई चार ऑप्शन अगर हैं तो चारों के बारे में मैंने आपको अलग अलग से डिटेल में पढ़ाया है बेटा, याद रखना, ठीक है। दूरबीन का गैलीलियो गैली बेटा बाद में दूर, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है, याद रखेंगे। टेलीस्कोप, टेलीस्कोप मैंने आपको पूछा है तो बताओ किसका, हैंस लेप्रेसी जो है ना बेटा सबसे पहले इन्होंने बताया हुआ है, लेकिन दूरबीन के फादर अगर पूछा जाए तो वो है गैलीलियो गैली। 1608 में सबसे पहले इसी वैज्ञानिक ने इसके बारे में बताया हुआ है। अगर यहाँ पर ना आपका गैलीलियो गैली होता तो वही आंसर सही होता, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, तो ये आंसर आपका क्या होगा, हैंस लेपर्सी आपका सही होगा, ठीक है। होमवर्क में उम्मीद है आप लोगों से सभी इसका जवाब कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर देंगे। आज की क्लास अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर करें, हर बच्चे तक पहुंचाएं जहां पर इसकी नीड है, जहां पर जरूरत है, जो बच्चा तैयारी कर रहा है उसको जरूर पहुंचाएं। इसकी पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, rankers gurukul ऑफिशियल। और फिर मिलता हूं मैं आपसे कल अगली क्लास में 10 बजे सुबह। ये रेगुलर क्लास आपकी चलती है जिसमें एक एक टॉपिक आपको बेहतरीन पढ़ाया जाएगा। नमस्ते सभी को, नमस्कार। और जो अभी जुड़े हुए हैं वो पूरी वीडियो को फिर से देख लेंगे, ठीक है। चलें बेटा, मिलते हैं आपसे फिर कल सुबह 10 बजे। Love you all. Comment box में अपना लाड़ प्यार जरूर दिखाएं और होमवर्क का आंसर जरूर दें।